जय महावीर मित्रों। मित्रों बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों, ज्योतिष के अंक में आपका एक बार फिर से स्वागत है और इस अंक में हमारे दर्शक हैं ऋषभ जी, जो कि सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश से हैं। ऋषभ जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। और ऋषभ जी का प्रश्न है कि stenographer बन पाएंगे या नहीं, आशुलिपिक वो बनना चाहते हैं, वो उसमें सफल होंगे, बन पाएंगे यही या नहीं, ये उनका प्रश्न है। तो सबसे पहले ऋषभ जी आपको बताना चाहेंगे कि यदि आपने जो डेट ऑफ बर्थ हमें उपलब्ध कराई है, अगर वो हंड्रेड परसेंट सही है, उसमें डेट ऑफ बर्थ, समय, स्थान, ये सब कुछ सटीक है, उसमें कहीं कोई त्रुटि नहीं है, तो जो गणनाएँ भी होंगी वो भी हंड्रेड परसेंट सही होगी, उसमें कहीं कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा। सभी मित्रों से अनुरोध रहता है कि जब भी आप कभी ज्योतिष संबंधी प्रश्न के लिए कमेंट किया करें तो उसमें अपना नाम, कंप्लीट डेट ऑफ बर्थ, समय, स्थान, मतलब सब कुछ हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए, अनुमानित नहीं होना चाहिए। अगर आपका कंफर्म डेट ऑफ बर्थ नहीं है तो उसके लिए आप बता देंगे तो उसके लिए दूसरा विकल्प भी है, वो आपको बताया जाएगा। और ऋषभ जी आपको बताना चाहेंगे कि आपकी कुंडली का विश्लेषण हो गया है और आपने जो stenographer के लिए stenographer के लिए आपने जो पूछा हुआ है कि मैं आशुलिपिक बन पाऊँगा या नहीं, मन भी नहीं लग रहा है, तो वो तो ग्रह दशा ऐसी आपकी कुंडली में भी चल रही है करंट में कि आपको ऐसा महसूस हो रहा है, वैसा हो भी रहा है। तो आपकी कुंडली के अनुसार तो आप stenographer बन जाएंगे, आप आशुलिपिक बन सकते हैं ऋषभ जी। छोटे-छोटे रुकावटें हैं, जैसे कि शनि, राहु, मंगल, सूर्य, कई कुछ ऐसे ग्रह ऐसे विपरीत परिस्थितियों में हैं जिन जिनकी वजह से थोड़ी सी रुकावटें आ रही हैं, उसके लिए आप उपाय कर लीजिएगा तो आप आशुलिपिक जरूर बन जाएंगे। समीकरण ऐसे हैं, रुकावटें छोटी-छोटी हैं, बाकी समीकरण बहुत अच्छे हैं, आप आशुलिपिक बन सकते हैं, आप stenographer बन जाएंगे। उसके लिए अब आप उपाय आप ध्यान से सुन लीजिएगा। ये उपाय आप पूरी श्रद्धा, पूरी भक्ति के साथ, यथाशक्ति के साथ जितना आप कर सके उतना करिएगा तो आपको आपके मनवांछित फल की प्राप्ति अवश्य हो जाएगी। उसमें सबसे पहले ये रहेगा ऋषभ जी कि आपका शाकाहार होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जितने भी ज्योतिष के उपाय बताए जाएंगे उनका सबका संबंध कहीं ना कहीं शाकाहार और धर्म से जुड़ा होता है। यदि आप शाकाहार का पालन नहीं करेंगे तो ये सारे उपाय विफल हो जाएंगे, इनका कोई मतलब नहीं होगा। तो सबसे पहले ऋषभ जी आपको बताना चाहेंगे कि आप शनिवार के दिन शनि और राहु जी के लिए लीजिएगा सप्तधान्य का दान करना है आपको। सप्तधान्य मतलब सात प्रकार के अनाज होंगे, जिसमें गेहूं, चावल, चना, मटर, उर्द, मूंग, मसूर, ये सारी खड़ी चीज़ें लेना है, मतलब साबुत समूची, जिसमें कि आपको गेहूं और चावल तीन तीन किलो लेना होगा। बाकी जो पांच सामग्रियां बचेंगी वो आपको एक एक किलो लेना है, मतलब टोटल ग्यारह किलो। अब ग्यारह किलो आप ले लेना ये अनाज, और उसमें एक या तो आप काले कलर का एक छाता साथ में ऐड कर लीजिएगा या कोई काले कलर का चमड़े का जूता ऐड कर लीजिएगा, दोनों में से कोई छाता या जूता में से कोई एक रख लीजिएगा। फिर यथाशक्ति यथाशक्ति दक्षिणा लगा लीजिएगा। यदि आप छाता और जूता साथ में ऐड करने में सक्षम नहीं है तो यथाशक्ति आप केवल सप्तधान का भी दान कर सकते हैं, उसमें यथाशक्ति आप दक्षिणा लगाइएगा। फिर किसी गरीब निर्धन लाचार या किसी सुयोग्य व्यक्ति को या सुयोग्य ब्राह्मण को आप शनिवार को आप दक्षिणा लगाकर दान कर दीजिएगा। दान करते वक्त मन में एक संकल्प करिएगा कि हे शनि राहु देव, आपसे जितने भी सर्वोत्तम फल की प्राप्ति हो वो मुझे सर्वोत्तम फल की प्राप्ति हो, मेरे सभी संकटों का आप नाश नाश करिए। अपना और अपने पिताजी का नाम लेके मन में संकल्प ये करके ये शनिवार को आप एक बार दान करिएगा। फिर उसके बाद दो महीने तीन महीने के बाद ये एक दान पुनः रिपीट करिएगा। उसके साथ साथ आप मंगलवार को एक दान करिएगा। मंगलवार के दिन आप लीजिएगा सवा किलो गुड़, गुड़ जो डली वाला आता है, सवा किलो आप गुड़ लीजिएगा। एक लाल कलर का कोई कपड़ा लीजिएगा या रुमाल लीजिएगा, उसमें रख लीजिएगा, उसमें भी यथाशक्ति दक्षिणा लगा दीजिएगा। और मंगलवार को किसी गरीब निर्धन लाचार व्यक्ति को या किसी सुयोग्य ब्राह्मण को लगातार आप पांच मंगलवार दान कर दीजिएगा। ये मंगलवार मंगलवार वाला दान आपको पांच मंगलवार करना है। मंगलवार को दान करिएगा, शनिवार को दान करिएगा। और जीवन में एक नियम बना लीजिएगा, जब भी आप प्रातः स्नान करेंगे तो सबसे पहले आपको सूर्यदेव को जल देना है। कंटिन्यू लाइफ टाइम चमत्कारिक परिवर्तन आपके जीवन में आएगा इस उपाय को करने से। तांबे या पीतल का कोई लोटा लीजिएगा, उसमें जल लीजिएगा, अक्षत डालिएगा, रोली डालिएगा, लाल पुष्प डाल लीजिएगा। इतना डालने के बाद सबसे पहले आप भगवान सूर्य को ये जल अर्पित करिएगा। ओम घड़ी सूर्याय नमः के साथ ये आए तो ठीक है, नहीं ओम सूर्याय नमः, जितना भी आपको सरल भाषा में सच्चे मन से आपका सिर्फ भाव होना चाहिए। आप सूर्य को सबसे पहले प्रतिदिन जल देंगे, पूजा अर्चना आप बाद में करेंगे जो भी करते हैं, और करना भी चाहिए। और दूसरा एक ये याद रखना कि जैसे ही आप जल देते हैं तो वो जल पैरों के नीचे ना पड़े, गंदी नालियों में ना जाए, ऐसी जगह पे दीजिएगा। और सबसे लास्ट में आप भगवान भोलेनाथ की सच्चे मन से आराधना करना शुरू कर दीजिए। आपके घर के आसपास यदि कोई शिव मंदिर है तो वहाँ आप जाइए, जलाभिषेक करिए, पूजन करिए और उसके बाद भगवान भोलेनाथ की आधी परिक्रमा करिए। मित्रों, जब भी आप भोलेनाथ के मंदिर, सभी हमारे दर्शक जितने भी वीडियो देख रहे हैं, किसी भी शिव मंदिर में आप जाइए दर्शन के लिए तो उनकी आधी परिक्रमा अवश्य करिएगा, तभी आपको सर्वोत्तम फल की प्राप्ति होती है। पूजा के आपके फल सर्वोत्तम तभी मिलता है। आधी परिक्रमा मतलब हमेशा सब वीडियो में बताते हैं मित्रों कि मेन गेट पे जब आप पूजा करते हैं तो वहाँ पे प्रणाम करते हैं, ओम नमः शिवाय के साथ क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा में जाते हैं। शिव मंदिर में मैक्सिमम उत्तर दिशा की तरफ से जल की निकासी होती है, जो हम लोग जल चढ़ाते हैं उसकी निकासी उत्तर दिशा की तरफ होती है। तो क्लॉकवाइज घड़ी की साइड में जाएंगे, ओम नमः शिवाय के जप करते हुए जहाँ से जल निकासी होती है वहाँ से वापस आ जाएंगे, फिर मेन गेट पे प्रणाम करेंगे, फिर राइट साइड से जाएंगे, जहाँ पे जल निकासी होती है फिर वापस आना। कहने का मतलब ये होता है कि हमको मंदिर का राउंड मारना है, लेकिन जहाँ से जल निकासी होती है उसको लांघना नहीं होता है, वहीं से फिर वापस आ जाना होता है। ये होती है भगवान भोलेनाथ की आधी परिक्रमा। ये आधी परिक्रमा करिएगा। ओम नमः शिवाय का जाप यथाशक्ति आप जितना कर सकें मंदिर में बैठ के वहीं पे करिएगा। भगवान भोलेनाथ से बिल्कुल आपको जुड़ जाना है कि हे प्रभु, आप मेरे सभी संकटों का नाश करिए, आप जगत के पालनहार हैं, अपनी मन की जितनी भी कामनाएं हैं वो आप बोलिएगा, संकटों का नाश करने के लिए उनसे प्रार्थना करिएगा। और ये शनिवार मंगलवार का उपाय करिएगा, साथ में सूर्यदेव को जल देने के साथ। इतना जब आप करेंगे, जैसे ही आप एक बार दान करेंगे, चमत्कारिक रूप से परिवर्तन आपके जीवन में आएगा और आप आशुलिपिक जरूर बनेंगे। ऋषभ जी, जैसे ही आपके जीवन में ट्विस्ट आता है, चमत्कारिक परिवर्तन आता है, आप कमेंट के माध्यम से हमें फिर पुनः बताइएगा। जितने भी हमारे नए मित्र वीडियो पे अभी भी पधारे हैं और उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बगल में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन पे सबसे टॉप पे ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। उससे भविष्य में जितने भी लाइव वीडियो, लाइव प्रोग्राम या ज्ञानवर्धक वीडियो जितने भी आते हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। यदि आपको कोई चीज़ समझ में कम आती है, कोई आपके छोटे-छोटे प्रश्न हैं उनको आप तत्काल पूछना चाहते हैं तो नीचे इंस्टाग्राम की आईडी आएगी, Prayas by Vinod ऑफिशियल, वहाँ पे आप फॉलो कर लीजिएगा। सारे मित्र हमारे वहाँ पे फॉलो कर लें, कभी भी किसी को कोई भी ज़रूरत पड़ सकती है, कोई भी जानकारी चाहिए वहाँ आपको तत्काल मिल जाएगी। छोटे-छोटे विचार, छोटे-छोटे प्रश्न आपके वहाँ उत्तर उनका आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, इसी तरह प्यार बना रहिए, जुड़े रहिए और आप सबका विश्वास सदा इसी तरह बना रहेगा। nishulk jyotish परा-, परामर्श आपके लिए लगातार चलता रहेगा, प्रभु की इच्छा से प्रभु की इच्छा तक। हम हमारी टीम लगातार आप सबके लिए प्रयासरत रहते हैं। पूज्य गुरुजन का आशीर्वाद हमेशा बना रहता है। तो दोस्तों, मिलते हैं एक नए ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।